साथियों, Geopolitics पे आज कुछ हल्की सी चर्चा करेंगे और Geopolitics भी बोलने पर अमेरिका बनाम रूस और चीन। आपको पता है अमेरिकी साम्राज्यवाद पैर पीछे हटा रहा है, खींच रहा है मजबूरी में, और दूसरी तरफ चीन और रूस का बढ़ता हुआ प्रभाव। इसी पर चर्चा करेंगे, कुछ घटनाओं को लेकर, कुछ खास खास रीजंस को लेकर, और उस पर हम ध्यान देंगे। आपको पता है यूएसएसआर के बिखरने के बाद new world order, single polar world, multipolar world, कई नारों के साथ नए नए Geopolitical एक्टिविटीज़ यूएसए के नेतृत्व में, जिससे war on terrorism, war on drugs वगैरह वगैरह चले। सबका लक्ष्य एक ही था, विश्व बाजार में हिस्सेदारी। कोई भी war on poverty, war on inequality, या कहें तो war on exploitation, war against profit, जी नहीं, वह सब नहीं होता है। तो अभी अमेरिका जो पीछे हट रहा है, अमेरिकी साम्राज्यवाद पीछे हट रहा है, कई इसके उदाहरण हमें दिखेंगे और आप भी ध्यान देंगे तो आपको इसका अंदाज़ा होगा। अफगानिस्तान एक उदाहरण है, खुला उदाहरण है, जहां से अचानक या कुछ प्लान के तहत वहां से अमेरिकी फौज पीछे हट रहे हैं। इराक से भी हुआ, हालांकि लाया गया, होता रहता है। सीरिया में भी हुआ, लीबिया में भी जो कुछ समय पहले हुआ था, इनकी सीधे की सीधे इनकी फौज नहीं गई, इनका ताकत कमजोर पड़ रहा है, कारण आर्थिक परिस्थिति है। इसमें कुछ रीजंस की हम बात करें, जहां कि इनके हटने से वहां एक अफरा तफरी की स्थिति है। अफगानिस्तान में फिर से तालिबान बढ़ रहा है और अमेरिकी फौज हटने के पहले ही कई जिलों में उसने अपनी झंडा फहरा दी है। जो पुराने शासक के जो समर्थक हैं उनको मार रहा है। यह स्थिति वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में भी है। वेस्टर्न पैसिफिक रीजन बोलने से मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया, ब्रुनेई, कंबोडिया, China भी है, फिजी, जापान, लाओस, Malaysia, Mongolia, New Zealand, Papua New Guinea, Philippines, Singapore, South Korea, Taiwan, Vietnam, ये सब है। यहाँ की स्थिति वह नहीं है जो अफगानिस्तान या अन्य देशों की जहां मैंने चर्चा की, दूसरे रूप में है। यह अमेरिकी पूंजी की भी हटने की बात हो रही है। और यहाँ पे चीन का रोल क्या है, रशिया का रोल क्या है, यह जानने लायक बात है कि चीन और रशिया में कई राउंड के बात हो चुके हैं। फोन पर आए दिन लगता है हर दो या तीन महीने में शी और पुतिन के बीच चर्चाएं होती रहती हैं। ये चर्चाएं वो हैं जिन्हें पब्लिक किया जाता है, बताया जाता है कि इनके बीच से बात हुई। यह पूरे देश में होता है। विपक्षी नेताओं से बात हुई, आपसे से बात हुई। यह बताया क्यों जाता है, इसका कारण होता है। यह मुफ्त नहीं बताया जाता है, यह गलती से नहीं बताया जाता है। इसका स्टेटमेंट रिलीज किया जाता है प्रेस में, भाई हमने बात की, हम रोए, वगैरह वगैरह। तो और इसमें केवल यही दोनों देश हैं ऐसी बात नहीं, इनके साथ और भी देश हैं। एशिया में ही चीन के साथ बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका और भी बहुत सारे देश हैं। और दूसरी तरफ देखें तो रोल जिससे हमें जानना चाहिए, European Union, NATO, Latin America के बहुत सारे देश जिसमें बोलीविया, अर्जेंटीना या वेनेजुएला, यह चीन और रूस के साथ है, जबकि बाकी सब दूसरे देशों के साथ है, अमेरिकी साम्राज्यवाद या नाटो के साथ है। तो और इस सब के पीछे एक चीज और भी हमें जानना चाहिए, और भी रीजन पे आते हैं। चीन का बढ़ता दबदबा वैश्विक आर्थिक स्थिति में, जब पूरा दुनिया, पूरी दुनिया की आर्थिक स्थिति चरमरा चुकी है और खासकर कोरोना वायरस पैंडेमिक के कारण वहाँ पे चीन का प्रोडक्शन जो है सो दो से ढाई या तीन प्रतिशत बढ़ रहा है, जीडीपी बढ़ रहा है, चाहे वह उसकी मिलिट्री का हो, वह उसके मेडिसिन से रिलेटेड हो, फार्मास्यूटिकल हो, उसका फिनांस कैपिटल हो, उसका प्रोडक्शन एक जनरल प्रोडक्शन हो, कंस्ट्रक्शन वर्क्स हो, एनर्जी हो, स्टील हो, वो हर जगह वो बढ़ रहा है, बहुत बहुत तेजी से बढ़ रहा है।
और चीन कई इकोनॉमिक गठबंधन में है। ब्रिक्स में था, ब्रिक्स की पॉलिटिकल अहमियत जो थी वो ख़त्म हो गया भारत में भाजपा के आने के बाद से और ब्राज़ील में बोल्सोनारो के प्रेसिडेंट बनने के बाद से। इकोनॉमिक कंडीशन जो भी हो। वैसे ही शंघाई इकोनॉमिक कॉरपोरेशन की बात है और बहुत सारे हैं, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक वगैरह वगैरह, कोई इधर कोई उधर। फिनांस कैपिटल ने एक अच्छा काम यह किया है कि आज जहां अमेरिकी साम्राज्यवाद की सत्ता थी फिनांस कैपिटल में, उसको खरीद लिया चीन ने। बात खत्म। आपने जो कुछ बनाया वो चीन के पक्ष में चला गया। उल्टा भी हो सकता है। तो आइए कुछ और क्षेत्रों की बात करें। साउथ China सी बहुत महत्वपूर्ण है, जहां को लेकर आए दिन वहां के खबर आते हैं, जहां अमेरिकी युद्धपोत आते हैं, फ्रांस के भी आए, यह सब दिखाने की कोशिश करते कि हमारा हक उस पर भी है। वहां पे मानवकृत कृत्रिम टापू बनाए गए। वैसे इस एरिया में पहले से वियतनाम और फिलीपींस वो बना रहे थे, धीमे धीमे बनाते थे, साल में एक बना, आधा बना, दो चार साल में एक बना। चीन ने कुछ वर्षों से शुरू की और देखते देखते वहां का राजा बन गया। चीन करता है वो भारी स्तर पे करता है, छोटे मोटे स्तर पर नहीं करता है। और इसका महत्व ये बताऊं, जब विश्व बाजार की बात चल रही है, कि इस क्षेत्र से करीब साढ़े तीन ट्रिलियन US डॉलर के बराबर जो विश्व का बाजार होता है इसके थ्रू होता है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा यह, कितना महत्वपूर्ण क्षेत्र है यह। जब हम क्षेत्रों की बात कर रहे हैं, जियोग्राफिकल रीजन्स की बात कर रहे हैं, तो उसमें बताऊं कि अमेरिका का जो फॉरेन पॉलिसी था उसमें सैंक्शन एक बड़ा महत्वपूर्ण था। नॉर्थ कोरिया के खिलाफ सैंक्शन, क्यूबा के खिलाफ सैंक्शन। जिस देश में से भी इसका झगड़ा होता है जहां की राष्ट्रवादी सत्ता आ जाती है और अपने साधन का उपयोग विदेशी पूंजी को, खासकर अमेरिकी पूंजी को नहीं करने देती है, अमेरिका वहां रिस्ट्रिक्शन लगाता है और कहता है हम सामानों का आवाजाही बंद करते हैं। बाकी देशों को भी कहता हम ना करें। जैसे इसराइल ने फिलिस्तीन रीजन के खिलाफ कर रखा है, गाजा के खिलाफ कर रखा है, वहाँ कुछ भी आ जा नहीं सकता। पता नहीं हमास कैसे रॉकेट मैनेज करता है, लेकिन बाकी सब चीज़ें नहीं आ जा पाती है। तो लीबिया एक दूसरा उदाहरण है, जानना चाहिए आपको, इसके बारे में मैं चर्चा नहीं करूंगा।
Quad, quadrilateral quadrilateral security dialogue, जिसके चार सदस्य हैं, अमेरिका तो खुद ही है, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया। यह अमेरिका की कोशिश है चीन को घेरने की। चीन को भौतिक रूप से कितना घेर पाएगा अमेरिका, यह देखने की बात है। साउथ China में भी लड़ाई उसी को लेकर चल रहा है। रूस को घेरने का तरीका का उसका वो है कि जो यूएसएसआर के टूटे हिस्से हैं उनको अपने धीमे धीमे अपने प्रभाव में लाना, नाटो में लेके आना, जैसे यूक्रेन, अजरबैजान, पोलैंड, बहुत सारे देश हैं। क्वाड की बातें की। हाल फिलहाल में बेलारूस में एक घटना हुई जहां की वहां के विपक्षी नेता जा रहे थे, हवाई जहाज को जबरदस्ती उतारा गया मिन्स्क में और उन्हें कैद कर लिया गया। इसको लेकर यूरोपियन देशों में काफ़ी हंगामा है कि आप इस तरह के अनडेमोक्रेटिक काम कैसे कर सकते हैं। वैसे आपको याद दिलाऊं, करीब दशक भर पहले बोलिविया के राष्ट्रपति इवो मोराल्स जब रशिया से अपने देश जा रहे थे तो यूरोप में उन्हें उतरना पड़ा। मतलब प्लान था, जबरदस्ती नहीं उतरना पड़ा रिफिलिंग के लिए, तेल लेने के लिए। और वहां के सैनिक, वहां के सिपाही जबरदस्ती हवाई जहाज में ने बाहर निकाला और उसकी खोजबीन की। जी हाँ, जो भी हो, उस पर कोई इन्होंने हंगामा नहीं किया। अफ्रीका, अफ्रीकी देश बहुत तेजी से अमेरिकी और फ्रांसीसी साम्राज्यवाद के खिलाफ खड़ा हो रहे हैं। वहां की जनता खड़ा हो रही है। वहां की जनता, खासकर मजदूर वर्ग वहां के जो हैं, वह कहते हैं हमारे जो दुर्दिन है, जो भयानक स्थिति है, उसका कारण जो है विदेशी पूंजी है। उसका कारण भी है चूंकि विदेशी सत्ता जो साम्राज्यवादी है वो बेसिकली अमेरिकी, फ्रांसीसी या इंग्लिश है, और जो कि गोरे लोग हैं और यहाँ के काले लोग हैं। ब्लैक लाइव मैटर्स का अमेरिका में अभी भी आंदोलन चल रहा है और उसके कारण यह पूरे विश्वव्यापी रूप से वह आंदोलन को खड़ा करना चाहते हैं, सशस्त्र आंदोलन खड़ा करना चाहते हैं। तो साथियों, पूरे दुनिया में, पूरे विश्व भर में जहां साम्राज्यवाद के खिलाफ आंदोलन चल रहा है, जहां इंडिविजुअल कंट्रीज लड़ रहे हैं और वह यह डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि अमेरिकी साम्राज्यवाद के साथ जाए या ना जाए, जैसे न्यूजीलैंड, या पूर्ण रूप से डिसाइड कर चुके हैं कि हमें अमेरिका ही के साथ जाना, जैसे इंडिया, ब्राजील, पोलैंड, या जो उसके खिलाफ जा चुके हैं ईरान।
लैटिन अमेरिकन देश के बारे में बातें कर चुका हूँ, अफ्रीकी देश के वैसे ही हैं। और यह फिर से ध्रुवीकरण बाईपोलर की तरफ़ बढ़ रहा है। अमेरिका, नाटो और उसके सहयोगी, दूसरी तरफ़ उभरता हुआ चीन, रूस और उसके सहयोगी छोटे मोटे। और इनके सहयोगियों के साथ ये है कि दुनिया के जो मेहनत कश आवाम है, जो समझने योग्य हैं, जो पढ़ पाते हैं, जो समझ पाते हैं, वह इनके साथ जा रहे हैं। इसलिए नहीं कि यह समाजवादी देश है, बल्कि इसलिए कि अमेरिकी शोषण के खिलाफ इनको एक आवाज बुलंद करने का मौका मिल रहा है। किसी और विषय पर फिर मिलते हैं साथियों, तब तक इनकलाब।